Per semester का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Per semester का मतलब होता है प्रति सत्र, और सत्र जो है ये आम तौर पर जो semester होता है वो छः महीने का होता है। हालांकि कुछ जगहों पर इसका ड्यूरेशन जो है वो कुछ ज़्यादा भी हो सकता है, सात आठ महीने भी हो सकता है या चार पाँच महीने भी हो सकता है, पर आम तौर पर जो semester होता है वो छः महीने का होता है। और जैसे कई बार आपसे फ़ीस जो ली जाती है वो Per semester ली जाती है। तो अगर आपसे कहा जाता है कि आपकी जो ट्यूशन फीस है वो चालीस हज़ार रुपये Per semester लगेगी, तो इसका मतलब है कि आपसे हर semester के चालीस हज़ार रुपये लिए जाएंगे। यानी कि जैसे आप ये कहें कि यह कॉलेज ट्यूशन के लिए प्रति semester चालीस हज़ार रुपये चार्ज करता है, तो आप कह सकते हैं the college charges forty thousand rupees per semester for tuition, यानी कि हर छः महीने में आपको हर semester के लिए चालीस हज़ार रुपये देने हैं। या फिर आप कहना चाहें कि प्रत्येक छात्र को प्रति semester एक प्रोजेक्ट जमा करना होगा, तो आप कह सकते हैं each student must submit a project per semester. या अगर आप ये कहना चाहें कि छात्रों को प्रति semester पाँच पाठ्यक्रम लेने की अनुमति है, तो आप कह सकते हैं students are allowed to take five courses per semester.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।